नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान की राजनीति के नटवर लाल एक और नए विवाद में फंस गए। दरअसल ये खुद को RTI एक्टिविस्ट बता करके ही राजनीति में आए, लेकिन जब सत्ता पे खुद काबिज हुए तो इस कानून को ही डस्टबिन में डाल दिया। CIC Uday Mahurkar साहब आज हमारे साथ हैं। इन्होंने हाल में एक चिट्ठी लिखी और उन्होंने बताया कि किस तरीके से इस कानून का गलत इस्तेमाल और लुंज पुंज तरीके से इंफॉर्मेशन देने का एक पूरा कुचक्र Kejriwal ने Delhi सरकार में बना रखा है। गलत इंफॉर्मेशन देना, इंफॉर्मेशन नहीं देना और अधिकारियों और पॉलिटिकल पार्टी के इनके जो अपने कार्यकर्ता हैं उनके साठगांठ, उससे कई सारे पर्दाफाश, कई सारे सवाल। और इस चिट्ठी से बौखलाए Kejriwal ने फौरन वही काम किया जिसमें वो माहिर है। इन्होंने सीधे सीधे कई सारे आरोप CIC जैसी संस्था के ऊपर ही लगा दिया। आज हमारे साथ Uday Mahurkar साहब हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको ये चिट्ठी लिखने की क्या जरूरत पड़ी?
देखिए, आमतौर पे अगर जेन्युइन एप्लीकेंट है, जेन्युइन एपेलेंट है, मेरा रुख उसके तरफ रहता है, RTI एम्बिट के अंदर रह के। जब मैंने देखा कि रेवेन्यू, हेल्थ, एजुकेशन ऐसे डिपार्टमेंट्स के अंदर सूचना नहीं दी जा रही है जेन्युइन एप्लीकेंट्स को, जो लाइफ एंड प्रॉपर्टी को इम्पैक्ट करती है एपेलेंट्स के, नहीं दी जा रही और गलत सूचना दी जा रही है। तो जब ये सिलसिला बहुत आगे बढ़ गया तब मुझे ऐसा लगा कि मुझे LG के ध्यान पे लाना चाहिए।
सही बात।
और मेरी जो, मेरा जो पत्र उनको लिखा है मैंने, उसमें सोलह केस मैंने अटैच किए हैं।
सोलह केसेस?
हाँ, हर एक केस फ्रंट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ पेज का हेडलाइन है अखबारों में।
अखबारों में।
इतने उसमें इतनी उसमें इतनी सेंसिटिविटी है। कुछ केसेस ऐसे हैं कि आदमी हल जाए।
लेकिन ये मुझे समझाइए, मैं आऊँगा उन सब केसेस के ऊपर भी सवाल करूँगा। ये तो खुद RTI एक्टिविस्ट, ये अपने आप को सूचना के बाकायदा सेनानी बताते थे पहले, अब ये अचानक इंफॉर्मेशन छिपाना, गलत इंफॉर्मेशन देना, क्या वजह हो सकती है?
देखिए, मैं पॉलिटिकल में जाना नहीं चाहूँगा, लेकिन क्योंकि मेरे पे आक्षेप हुआ है, मुझे मेरा हक बनता है कि मैं अपने आप को डिफेंड करूं और अपनी बात को सही साबित करूं।
बिल्कुल, राइट।
देखिए, ऐसा है कि दो कारण होते हैं, हो सकते हैं इनके। मैं डायरेक्ट सरकार पे आक्षेप कहाँ तक करूं मुझे मालूम, लेकिन अधिकारी जरूर उसके अंदर हैं।
आते हैं।
हाँ, एक तो है कि अधिकारी मिले हुए हैं, जो स्कैम कर रहे हैं उन लोगों के साथ, जो गलत काम कर रहे हैं उन लोगों के साथ, उनका नेक्सस है।
राइट।
और दूसरा उसका कारण ये है कि उनको, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में लेक्सेडिकल अप्रोच, उनको पड़ी नहीं है कानून। देखिए, ये जो कानून लाया गया था उसके पीछे एक बड़ा उद्देश्य था। उद्देश्य था सिस्टम के अंदर पारदर्शिता और जवाबदेही लाना, सिटीजन को एम्पावर करके, ये इसका मुख्य था। इसको और आगे ले जाएं तो करप्शन दूर करना, भाई भतीजावाद को दूर करना, ये इसके उद्देश्य थे। तो मुझे लगा कि ये जो उद्देश्य है उनका उल्लंघन हो रहा है बहुत बड़े पैमाने पे, और तब मुझे लगा कि मुझे लेटर लिखना चाहिए। और वो कई डिपार्टमेंट को प्रभावित करता है, ऐसा नहीं कि दो या तीन तीन आ गए मेरे पास में।
अब आप बता रहे हैं कि भाई सोलह सोलह इस तरह के की कहानी,
हाँ, अलग अलग डिपार्टमेंट के, एजुकेशन के भी हैं, आपका हेल्थ के हैं, है ना, EWS category, economically weaker section की कैटेगरी।
मतलब ये कि जो Kejriwal पूरे देश में और पूरी दुनिया में न्यूयॉर्क टाइम्स में छपवाते हैं अपनी, उसको कहते हैं कि बड़ाई कि Delhi में गवर्नेंस का मॉडल है, लेकिन अब तो ऐसा लग रहा है कि मॉडल ऐसा है कि स्कैम करो और कोई RTI डाले तो सूचना को छुपा लो।
देखिए, पॉलिटिकल कहने जाए तो कई कई चीज़ें अपन कह सकते हैं, लेकिन मैं अपने आप को, मेरा जो पत्र है और जो केसेस है उसको उस पर सीमित रखूंगा।
आप पॉलिटिकल नहीं बोल सकते, हाँ, लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए कि कोई ऐसा एक केस बताइए कि जिसको देख करके आपको लगा कि भाई ये तो बड़ा सरासर अन्याय है।
हाँ, तो ये ये केस असल में ये जो पत्र है उसमें नहीं है, दूसरा एक पत्र मैंने लिखा है उसमें है।
अच्छा।
मैं हल गया उस केस को देख के। एक ज़मीर करके एक RTI एक्टिविस्ट है, वो आए एक अपील के अंदर ये कहते हुए कि मजरुल इस्लाम नाम की स्कूल है सेंट्रल Delhi में।
अच्छा, मोहम्मद ज़मीर, आप ये समझिए कि मुस्लिम, हाँ, मुस्लिम RTI एक्टिविस्ट हैं, हाँ, एजुकेशन के लिए काम कर रहे हैं, हाँ।
ज़मीर, हाँ, और और एजुकेशन के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आए मेरे पास में, उन्होंने कहा कि मजरुल इस्लाम स्कूल 120 साल पुरानी स्कूल है, 120 साल पुरानी स्कूल मुसलमानों को, वही मुझे सुन के एक अचंभा लगा, जबकि मैं इतिहासकार हूँ, जानकार आदमी हूँ। उन्होंने कहा इस स्कूल की हालत अति गंभीर है, सीबीए सीबीएसई का रिकग्निशन को मिला नहीं है दस साल से, दस साल पहले था, दस साल पहले लीडिंग स्कूल थी इनका कहना है, ठीक है, दस बारह साल पहले। चार सौ जो विद्यार्थी हैं उनके लिए सिर्फ सात टीचर हैं, एक भी टाइपिस्ट क्लर्क नहीं है। आप सोच सकते हो कोई भी स्कूल टाइपिस्ट और क्लर्क के बगैर, ठीक है, दो या तीन प्यून है, बिल्डिंग के ऊपर, बिल्डिंग के अंदर कई प्राइवेट लोग रहते हैं, क्या उन उसी स्कूल की बिल्डिंग में, ठीक है।
इम्पॉसिबल, स्कूल की ही बिल्डिंग में।
और एक ग्राउंड है बगल में, वो ग्राउंड की भी इनको फैसिलिटी स्टूडेंट्स को नहीं है।
प्रिंसिपल ने कहा, इम्तियाज़ अहमद प्रिंसिपल हैं, वो तो वो भी कह रहे थे कि हमें सरकार से जो सपोर्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है, क्या करें। वो खुद खुद ठीक।
एजुकेशन मॉडल है ये,
फिर क्या हुआ कि मेरी जो आदत है, मैंने जो एक कल्टीवेट की है कमिश्नर बनने के बाद, मैं देखता हूँ, पहले मैं चेक करता हूँ कि जो एपेलेंट है वो कितना जेन्युइन है।
राइट।
और सूचना मांगी है वो कितनी उसको आवश्यकता है उसकी, उसके आधार पे मैं उसको सूचना दिलवाने की का पूरा प्रयत्न करता हूँ। तो पूरे RTI Act का पूरा पूरा जो उसमें जो एक प्रावधान है, कुछ प्रावधान है पनिशमेंट के हैं, पेनल्टी के हैं, वो सबको यूज़ करता हूँ अगर मुझे लगता है कि ये जेन्युइन एप्लीकेंट है और ये सूचना उसके लिए बहुत आवश्यक है।
राइट।
ये जो मैंने एक सिस्टम नहीं डेवलप की है, उसको उसके तहत मैंने इनको पूछा कि भाई और कितनी स्कूलें हैं, उन, उन्होंने जो कहा वो स्फोटक था। उन्होंने मुझे कहा कि सेंट्रल Delhi के अंदर, मध्य Delhi के अंदर ऐसी छः स्कूलें हैं माइनॉरिटी, मुस्लिम माइनॉरिटी स्कूल जो सरकार की मदद से चलती हैं, है ना।
जो ओके,
अभी स्कूल का रिकॉर्ड आप देखिए, भारत के बड़े बड़े मुसलमान नेता और कई उसमें देशभक्त वो इन स्कूलों में पढ़े हुए हैं। उसमें भूतपूर्व राष्ट्र, दो भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं, जाकिर हुसैन और फ़खरुद्दीन अली अहमद साहब, वो भी इसमें पढ़े।
my God,
एक साबिर साबी साबरी अहमद साबरी करके एक आर्किटेक्ट है बहुत बड़े, मतलब मक्का में जो अभी एक एक बड़ी बड़ी होटल बनी है वो उन्होंने डिज़ाइन की हुई है, वो भी इसमें पढ़े हुए हैं।
ओके, अच्छा, अब 120 साल पुराना
कई लोग हैं इसमें, लिस्ट है उसकी। हाँ, तो मैंने कहा कि बोले सबकी हालत ऐसी है। तो मेरे मन में ये विचार आया कि ये जो सरकार है ये इमाम और मुएज़्ज़िन जो होते हैं मस्जिदों में उनको पगार देती है। देश में ऐसी बहुत कम सरकारें जो उनको पगार देती है, क्योंकि वो तो जो भारत का उद्देश्य था धर्म निरपेक्ष भारत का, उसका पूरा एक तरीके से एक उल्लंघन ही है पूरा, समझे ना।
सरकारें हैं जहां पे इस तरह की व्यवस्था है, राइट। राइट।
तो मैंने इसमें चेक किया तो मालूम पड़ा कि 24 करोड़ रुपए पगार के रूप में Delhi के मस्जिदों के मुएज़्ज़िन और इमामों को दिया जाता है।
24 करोड़ रुपए।
हर साल का दस चौबीस करोड़ दिया जाता है वक्फ वक्फ बोर्ड के माध्यम से। ये स्कूल भी वक्फ बोर्ड के माध्यम से चलती है। तो मेरे मन में ये विचार आया कि ये बड़ी अभूतपूर्व परिस्थिति है, खतरनाक परिस्थिति है कि आप रिलीजियस प्रीचर्स को आप पगार दे रहे हो और जो मॉडर्न एजुकेशन जो हकदार है माइनॉरिटी कम्युनिटी, हाँ, वो आप नहीं दे रहे, उसमें अड़ंगे लगा रहे हो आप, स्टेप मदरली ट्रीटमेंट दे रहे हो।
उसको आप वो आप नहीं दे रहे हैं।
तो मुझे ये बहुत ही गंभीर लगा। मेरा एक, मैं एक विचारक के रूप में, एक इतिहासकार के रूप में, एक लेखक के रूप में मैं तुष्टिकरण का हमेशा विरोधी रहा हूँ। और मैं ऐसा मानता हूँ कि जो कांग्रेस की मुसलमान तुष्टिकरण की पॉलिसी थी उसके वजह से ही पाकिस्तान का निर्माण हुआ और भारत का विभाजन हुआ है।
सही बात है,
तो मैं मानता हूं कि हमें इस देश को अगर दूसरे विभाजन से बचाना है तो हमें तुष्टिकरण की राजनीति से दूर रहना चाहिए, कोई का भी तुष्टिकरण।
सही बात है,
हमें इक्वल ट्रीटमेंट। वीर सावरकर ने भी हिंदुओं के लिए स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मांगी थी, उन्होंने इक्वल ट्रीटमेंट की बात की थी, ठीक है।
इक्वल ट्रीटमेंट, राइट,
तो फिर मुझे लगा कि मुझे लेटर लिखना चाहिए। हालांकि पिछला लेटर मैंने कुछ दिनों पहले लिखा था, पर मैंने दूसरा लेटर लिखा उनको और मैंने कहा, उसके अंदर मैंने पहले तो मैंने प्रिंसिपल सेक्रेटरी एजुकेशन Delhi सरकार, उनको मैंने ऑर्डर किया है कि ये इस पूरी परिस्थिति की जांच हो, क्या क्या क्षतियाँ हैं उसको रिकॉर्ड पे लिया जाए, जो लोग इसके लिए जवाबदार हैं उन पे, उनके अगेंस्ट में स्टेप लिए जाएं और इस परिस्थिति को सुधारने का प्रयत्न किया जाए और ये रिपोर्ट मेरे को दो महीने में मुझे सुप्रत की जाए।
सही बात है। बहुत अच्छा किया आपने।
तो ये मेरे ख्याल से एक बहुत एक आंख खोलने वाला केस था। एक दो केस और भी हैं।
दूसरा केस किस तरह का है?
दूसरे हैं जैसे कि Delhi की जो हॉस्पिटल्स हैं बड़ी बड़ी, इन हॉस्पिटलों ने जो ज़मीन ली थी जब हॉस्पिटल बनाने के टाइम पे दस साल, बीस साल, पच्चीस साल पहले, वो कंसेशनल रेट पे ली थी और ये कह के ली थी, ये भागीदारी दे के ली थी कि भाई पच्चीस परसेंट जो पेशेंट्स होंगे हमारे वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के होंगे।
इकोनॉमिकली बैकवर्ड स्टेटस से जो,
हाँ, उसमें मतलब उनकी उसकी उसकी क्या प्रावधान है मुझे नहीं मालूम कि उसमें कम पैसा लेते होंगे या तो नहीं लेते होंगे।
हाँ, ये स्कूलों को भी और हॉस्पिटल्स को भी, हाँ, खास करके, राइट, कि गरीबों को आप मुफ्त इलाज देंगे,
हाँ, हॉस्पिटल में खास करके ई डब्ल्यू एस का एक प्रावधान है। हमारा देश गरीब देश जी, मुफ्त या कम उस पर होगा।
हाँ, व्हाट एवर।
तो उसमें जो एक मेरे सामने एक एपेलेंट है मेरे सामने, उन्होंने कहा कि साहब Delhi के जो हॉस्पिटल्स हैं कोई भी ये जो भागीदारी का पालन नहीं करती है और पंद्रह सौ करोड़ रुपए की ट्रीटमेंट जो गरीबों को देना चाहिए थी उन्होंने नहीं दी है,
मतलब ये कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स को 1500 करोड़ रुपए का ट्रीटमेंट गरीबों को देना था, इन लोगों ने नहीं दिया।
नहीं दिया। हालांकि वो लोग हाईकोर्ट से स्टे लाए हैं हॉस्पिटल वाले। मेरा मेरा प्रश्न है कि आप सूचना क्यों नहीं शेयर कर रहे हो?
सही बात है,
भाई मैं समझ सकता हूँ कि कोर्ट के साथ आप ना बोलो, पर आपने क्या प्रयत्न किए इन इन हॉस्पिटल को बाध्य करने के आपने क्या प्रयत्न किए? पंद्रह सौ करोड़ रुपए की ट्रीटमेंट, उसमें पांच या छह हॉस्पिटल में तो पांच सौ करोड़ रुपए उनमें से।
My God,
तो ऐसे ही स्कूल का मेरे मामला मेरे सामने आया, एक सज्जन मेरे सामने आया, उन्होंने कहा कि भाई मेरा बच्चा एक स्कूल में पढ़ता है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में उसका एडमिशन हुआ है और उसमें जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में जो बेनिफिट्स मिलने चाहिए उसको नहीं मिल रहे। उसमें मेरे ख्याल से यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म के पैसे नहीं लेते, किताबें उसको मुफ्त मिलती हैं। तो उसने कहा मैं इसके लिए आया हूँ कि ये लोग मेरे पास से लिखित में ले रहे थे, क्या आप लिख के दे दो कि हमें मिलता है।
अब देखिए परिस्थिति, तो मुझे मुझे ठीक नहीं लगा और इसके लिए मैं आया आपके पास, और ये लोग मेरे को हैरेस कर रहे हैं, मेरे बच्चे को।
माय गॉड, जबरदस्ती मिल नहीं रहा और ये उनके कहा जा रहा है कि आप लिख के लिख के दो।
जब हाँ लिख के दो, तो अब मैं जब तह में उतरा, जो मैंने कहा कि मैं हर एक जेन्युइन एप्लीकेंट के तह में जाता हूँ, उसके कारणों कारणों के तह में जाता हूँ, उन्होंने कहा कि मेरा जो एरिया है वहाँ सभी स्कूल यही करती हैं, मतलब वो स्कैंडल ही हो एक स्कूलों का।
बहुत बड़ा स्कैंडल है ये।
उसमें मैंने इंक्वायरी ऑर्डर किए उस केस में भी। तो ऐसे कई किस्से हैं ऐसे। एक केस है जिसमें कि एक सज्जन की धर्मपत्नी की डेथ हो जाती है हॉस्पिटल में कोविड की वजह से, है ना, उसको सूचना नहीं दे रहे, वो जो सूचना मांग रहे दे नहीं रहे उसको।
तो इसका मतलब है कि अंदर खाने बहुत माने लुंज पुंज तरीके से ये सरकार, ये व्यवस्था चल रही है।
देखिए, मैं सरकार के संपूर्ण परफॉर्मेंस पे स्टेटमेंट नहीं दूंगा, लेकिन मेरे कुल मिला के एक मोटा मोटा जो पिक्चर मेरे सामने आया वो ये आया कि रेवेन्यू सेक्टर की बात करें तो रेवेन्यू सेक्टर के अंदर जो फोर्जरी करके प्रॉपर्टी ले रहे हैं उनके साथ अधिकारी मिले, ऐसे केस भी मेरे सामने आए।
ओ my God,
एक डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के सुपुत्र हैं जो खुद वकील हैं, बड़े वकील हैं, है ना, उन्होंने एक प्रॉपर्टी खरीदी, उस प्रॉपर्टी पे छः महीने के बाद में, उनके खरीदने के छः महीने के बाद में एक दूसरा क्लेमेंट खड़ा हो गया कि इसके अंदर ये प्रॉपर्टी में इतना भाग मेरा है, और उन्होंने डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस कर दिए।
हम्म,
डॉक्यूमेंट उनको उनको लगा कि जाली है, तो कैसे प्रूव करेंगे, प्रूव कैसे करेंगे?
सही बात है,
तो वो वो जो अधिकारी है रेवेन्यू सेक्टर का, उसके पास जाके उससे डॉक्यूमेंट लेंगे, जब वो प्रूव करेंगे भाई ये जाली है, उसको दो साल से उसको देने नहीं रहे थे डॉक्यूमेंट्स।
राइट, कि ये जाली है या
वो आदमी त्रस्त हो गया था।
वजह,
वो मेरे को कह रहे मिलना है वो आदमी मेरे को कि भाई साहब मुझे मदद करो, ये तो बड़ी परिस्थिति खराब है। वजह मिले हुए थे ये लोग। उसमें भी मैंने पच्चीस हज़ार का फाइन की, शो कॉज किए अधिकारी को, वो भी डिप्टी कलेक्टर लेवल का अधिकारी।
My God,
first appellate authority ने ऑर्डर कर दिया उसमें कि दे दो सूचना, तो भी उसको देने घुमा रहे हैं उसको, उसको बोल रहे हैं वहाँ पे डॉक्यूमेंट है, यहाँ पे हमारे पास नहीं है, ऐसे घूम ही रहा है बेचारा दो साल से वो। तो ये मेरे ख्याल से गंभीर परिस्थिति है।
गर्म गंभीर परिस्थिति है। खुद RTI एक्टिविस्ट रह चुके हैं,
देखिए मैं मैं देखिए राजनीति अखाड़ा, राजनीतिक अखाड़ा बन चुका है, तो उसमें आक्षेप प्रति आक्षेप होते रहते। मैं आपके पास नहीं आता या मैं आपको इंटरव्यू ना देता, लेकिन मेरे पे आक्षेप हुआ, इसके लिए मुझे अपने आप को डिफेंड करने के लिए मुझे कहना पड़ा।
राइट, यह आपका पूरा हक बनता है, यह आपका पूरा हक बनता है कि आप अपने आप को डिफेंड करें।
बिल्कुल।
वैसे आपने बहुत सारे बदलाव किए हैं RTI के क्षेत्र में कि अब बहुत सारी चीज़ें प्रोसेस जो है स्मूथ भी हुई हैं और CIC का ऑफिस वो प्री माने इसको कह सकते हैं कि आप प्रो पीपल इंफॉर्मेशन जो जेन्युइन, हाँ
मैं मैं मेरा प्रयत्न रहता है, मैं पत्रकार रहा हूँ, मैं आपसे शेयर करूँ कि इसके इतिहास में, सूचना आयोग के इतिहास में पहला फुल फ्लेज पत्रकार हूँ जो कमिश्नर बना हूँ।
राइट,
तो मेरे पास सोसाइटी का एक फोर डायमेंशनल व्यू है, तो वो एक लाभ मिल रहा है मुझे उसका।
सही बात है,
तो मैंने मैंने जो एक तो मैं डिस्पोजल भी मेरा काफ़ी हाई है, है ना, लेकिन क्वालिटी भी जो है उसको मेंटेन करने का प्रयत्न करता हूँ। देखिए कई कई ऐसे अधिनियम हैं इस लॉ के जिसका अधिकारी दुरुपयोग करते हैं।
लॉ के
जैसे कि टू एफ है, टू एफ के अंदर ये कहा गया है कि आ, सूचना मांगने का तरीका क्या होगा, उसका डिफाइंड वे है ना। आप प्रश्न नहीं पूछोगे, आप जो सूचना अधिकारी वो इंफॉर्मेशन क्रिएट नहीं करेगा, तो जैसे कि देखिए कई लोग ऐसे आते हैं जो ज़्यादा जानकार नहीं होते, उनको तरीका मालूम नहीं होता, स्टडी नहीं किया होता कई बार, ये लोग उसको टेक्निकल ग्राउंड के ऊपर उसको रिजेक्ट कर देते हैं।
नहीं क्रिएट करेगा, सही बात है।
मैंने पूरा चेंज ही कर दिया। मैंने कहा कि अगर सूचना लेजिटिमेट है, उनको मिलनी चाहिए, तो आप टेक्निकल ग्राउंड्स पे उसको मना नहीं कर सकते,
बहुत बड़ी बात है ये।
और आप उसमें जरूर उनको कह सकते हो कि अगली बार आओगे तो भाई आपने बराबर फॉलो नहीं किया, तो अगली बार का हम दे रहे हैं आपको, लेकिन अगली बार फॉलो करो। मैं भी मेरे ऑर्डर में लिखता हूं कि भाई आपने फॉलो नहीं किया है टू एफ को, आपको फॉलो करिए आगे जाके। तो मैंने कहा जो जो सूचना लेजिटिमेट है उसको मिलनी चाहिए उसके लाइफ एंड प्रॉपर्टी को इम्पैक्ट करती है, वो सूचना को ना नहीं कह सकते।
और सूचना राइट,
ठीक है, ऐसे ही सेक्शन एट को कई बार आ, बिल्कुल ब्लाइंडली ना मना कर देते हैं। सेक्शन एट एक होता है जिसके अंदर कि भाई थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन है, कमर्शियल कॉन्फिडेंस इसमें भंग होगा, सेफ्टी का होता है कि भाई इसका नाम अगर मालूम पड़ गया इसको तो ये अटैक करेगा उस पर, एपेलेंट उसको मारेगा जाके, है ना।
भंग होगा, हाँ,
उसके अंदर भी मैंने काफ़ी कुछ बदलाव लाए हैं। जैसे कि सेफ्टी वाला जो है सेक्शन, उसमें मैंने मैं उससे जो एपेलेंट है उनसे मैं लिखित में ले लेता हूँ, हाँ, कि भाई मेरे को अगर सूचना मिली, हाँ, तो मैं इसमें सेफ्टी और सिक्योरिटी की कोई भी प्रश्न पैदा नहीं करूँगा मिलने के बाद,
ओके, ओके,
है ना। वैसे ही कई अधिकारी होते हैं कि भाई ये सूचना तो हिसाब नहीं है हमारे पास, या तो पुरानी हो गई है, है ना। अब मेरे पास भी तरीका नहीं है जानने का सही बोल रहे हैं गलत बोल रहे हैं, तो मैं उनसे एफिडेविट लेता हूँ। एफिडेविट तो पहले भी लेते थे लोग, ऐसा नहीं है कि भाई मेरे पास ये सूचना नहीं है, ये ये कारण है इसके। पर उसमें मैंने एक नया ऐड किया है, उसमें उसमें मैं लिखता हूँ कि अगर पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने गलत एफिडेविट फाइल किया तो हक बनेगा एपेलेंट का उनको परजुरी या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का चार्ज लगाने।
चार्ज लगाने का, बहुत बढ़िया,
दूसरा मैं क्या करता हूँ कि सूचना नहीं दे रहे हैं, लेट दे रहे हैं, तो जो एपेलेंट है मैं उसको पूछता हूँ रिस्पोंडेंट को, सूचना अधिकारी को कि भाई कितना टाइम आपको लगेगा देने में? तो मैं कहूँगा बीस दिन। बोले साहब बीस दिन नहीं होगा, एक महीना। बोले हाँ साहब एक महीने दे।
फिर उसको बोलता हूँ एक महीने में अगर आपको ये सूचना न मिले तो आप नॉन कॉम्प्लायंस में मेरे पास आइए, मैं आपको आउट ऑफ टर्न हियरिंग दूंगा। और मैंने डिप्टी रजिस्ट्रार को बोल दिया है, जो मेरे हेड है मेरे ऑफिस के, कि एक डायरी मेंटेन करिए, जिनको मैं आउट ऑफ टर्न हियरिंग का वो देता हूँ नॉन कॉम्प्लायंस के अंदर प्रॉमिस, उसकी आप लिस्ट सूची बनाइए। जब भी आते हैं वो कहेंगे आप देखिए सूची में हाँ आपका नाम है। और फिर उसको कहता हूँ सूचना अधिकारी को कि अगर एक महीने में इनको नहीं मिली है ना, तो मैं आप पे पच्चीस हज़ार की फ़ाइन लगाऊंगा या दस हज़ार की फ़ाइन लगाऊंगा, और आपकी सर्विस रिकॉर्ड में मेरे रिमार्क्स एंटर हो, हाँ वो ऑर्डर भी पास करूंगा, उसका भी प्रावधान है एक्ट के अंदर।
मतलब पूरे इस पूरे डिपार्टमेंट को ही आपने बिल्कुल डायनेमिक बनाने की कोशिश की है।
मैंने एक प्रयत्न डायनामिक ऐसे बनाया कि देखिए ऐसा है कि आ, हमारा सिस्टम एक तो कहीं भ्रष्टाचार भी है या तो ओवरलोडेड है। एक आदमी के पास दस काम है, है ना, उसमें जेन्युइन एप्लीकेंट्स रह जाते हैं, उनको काम होता ही नहीं उनका जब वो हमारे पास आते हैं, ठीक है।
ओके,
तो जब जब आते हैं एप्लीकेंट मेरे पास आता है और मुझे लगता है कि ये इसमें गहरे में जाने लायक केस है, तो मैं उसको पूछता हूँ कि भाई आपका उद्देश्य क्या है।
ओके,
एक आध कभी यही बोलता है कि साहब उद्देश्य पूछने का अधिकार कमीशन को नहीं है इस एक्ट के तहत। तो उसमें एक हाईकोर्ट ने जजमेंट पास किया था, उसमें कहा था कि है, उसको कोट करते हुए मैं कहता हूँ कि आप मुझे बताइए, है ना। फिर उनको पूछता हूँ कि भाई आपका प्रोफेशन क्या है, क्योंकि ब्लैकमेलर एक्टिविस्ट भी घूमते हैं, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो बताइए, और सूचना अगर उनके खुद के लिए है फिर मैं उनको मदद करता हूँ सूचना।
ये सारी जो स्टोरीज जो आप सोलह सत्रह जो अभी, हाँ,
देखिए मैं आपको अभी परसों का बताता हूँ, एक बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक सज्जन मेरे पास आए कि भाई मेरी पिताजी ने एक सात आठ बीघा ज़मीन खरीदी थी कई सालों पहले, तीस चालीस साल पहले, तीस साल पहले, आठ बीघा का पट्टा है, और अगल बगल में एक प्राइवेट कंपनी ने खूब सारी ज़मीन खरीदी, मेरे ख्याल से चालीस पचास बीघा खरीदी होगी, है ना। तो उनको एक नोटिस मिला कि सरकार यहाँ कोई प्रोजेक्ट करना चाहती है, हाँ, एक D S double I D C नाम की एक कॉरपोरेशन है सरकार की, उसका नोटिस मिला कि भाई हमें इसको इस काम के लिए एक्वायर करना है।
ओके,
तो उसने देखा कि जिस काम के लिए एक्वायर करना है उसके लिए जो इसकी ज़मीन बीच में है और अगल बगल उसकी ज़मीन है, तो वो दूसरी वो जो उद्योगपति है उसकी ज़मीन ज़्यादा अनुकूल है उस प्रोजेक्ट के लिए।
सही बात है, हम्म,
तो बोले मेरा क्यों मांग रहे हो आप, उसको सूचना ही दे नहीं रहे थे। मैंने बाध्य किया उसको अपने मैंने कहा देखो नहीं चलेगा, इसके अंदर स्पष्ट ऐसा लगता है कि मिली भगत है, है ना।
कुछ गड़बड़ है।
आपको आपको खुद को भी पारदर्शक अगर न भी हो तो पारदर्शक रहने के लिए भी आपको ये सूचना इनको देनी पड़ेगी। उनको सूचना इसके लिए कि वो लोग कोर्ट में गए।
ओके,
अब कोर्ट में इसमें क्या होता है मेन कि जो लोग कोर्ट में जाते हैं उनको ये लोग सूचना ही नहीं देते। कोर्ट बोलती है सूचना मिलेगी तो हम करेंगे आपके फेवर में, तो वो वो फिर हमारे पास आते हैं।
ऑब्वियसली हाँ,
वैसे एक जो मामला मेरे सामने आया है, पीडब्ल्यूडी का आया है, Delhi सरकार, Delhi सरकार का पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, एक आया है, आ, ये D S I double I D C का भी एक, इसके अंदर टेंडर्स जो हैं, देखिए सरकार जब टेंडर निकालती है सूचित करती है कि सौ रुपये का टेंडर है, है ना। अब उसमें बीस परसेंट कम ज़्यादा हो सकता है। भाई कोई कोई कंपनी वाला कहे कि जहाँ ये कॉन्ट्रैक्ट मुझे एग्जीक्यूट करना है वहाँ से फैक्ट्री मेरी पाँच किलोमीटर है, तो मेरा ट्रांसपोर्ट का खर्चा नहीं है तो मैं कम पैसे में इसको कर पाऊँगा।
मैं कर सकता हूँ, हाँ,
पर क्या पचास चालीस परसेंट से नीचे का टेंडर हो सकता है? सौ रुपये का टेंडर कभी चालीस रुपये में हो सकता है?
इम्पॉसिबल,
ऐसे कई कई टेंडर हैं इस टाइप के, बिल्कुल मिली भगत है भाई। सौ रुपये के चालीस रुपये कैसे का आदमी कर सकता है, बताए ना भाई मेरे को, ऐसा कोई धंधा है साठ परसेंट प्रॉफिट वाला?
इम्पॉसिबल।
तो ये सब धांधलेबाजी है कई जगह पे। जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपने आप को बहुत ही अच्छे तरीके से ये साबित किया कि किस तरीके से पब्लिक से जुड़ी हुई जो सूचनाएं जो सामने नहीं आ रही थी, तो आपने अपने कर्तव्य का पालन करते हुए LG को ये पत्र लिखा। इसमें कोई राजनीति नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।